नमस्कार, आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। मैं हूँ प्रीति। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। भारत ने पहली बार संयुक्त राष्ट्र में उठाया बलूचिस्तान का मुद्दा। पाकिस्तान पर लगाया मानवाधिकार उल्लंघन का आरोप। कश्मीर में अशांति के लिए ठहराया जिम्मेदार। एम्ब्रेयर विमान सौदे में रिश्वत की होगी पड़ताल। रक्षा मंत्रालय ने सीबीआई और ईडी से की जांच की सिफारिश। 2008 में तीन विमानों के लिए ब्राजील की कंपनी से हुआ था करार। जनधन खाते में बैंक अधिकारियों की ओर से रुपए डाले जाने की जांच करेगा वित्त मंत्रालय। बैंकों से मांगी जानकारी, कहा जीरो बैलेंस खातों की संख्या कम करने का निर्देश नहीं। तो इसके अलावा तमाम और अहम खबरें हैं, लेकिन आइए विस्तार से अब खबरों पर नजर डालते हैं। भारत ने संयुक्त राष्ट्र में पहली बार बलूचिस्तान का मुद्दा उठाया है। जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के तैंतीसवें सत्र के दौरान भारत ने बलूचिस्तान में मानवाधिकार उल्लंघन का जिक्र किया। भारत ने इसके साथ ही पाक अधिकृत कश्मीर में भी पाकिस्तान पर बड़े पैमाने पर मानवाधिकार उल्लंघन का आरोप लगाया है। भारत का कहना है कि कश्मीर में अशांति के लिए भी पाकिस्तान प्रायोजित सीमा पार आतंकवाद मुख्य रूप से जिम्मेदार है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि अजीत कुमार ने कहा कि पाकिस्तान का निराशाजनक पिछला रिकॉर्ड जगजाहिर है और कई देशों ने बार-बार पाकिस्तान से कहा है कि वो सीमा पार घुसपैठ रोके, आतंकवाद के ढांचे को नष्ट करे और आतंकवाद को पनाह देने का काम बंद करे। भारत का कहना है कि पाकिस्तान उन्नीस सौ नवासी से कश्मीर में अलगाववादी समूहों और आतंकवादियों की मदद कर रहा है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र में पहली बार बलूचिस्तान के मुद्दे को उठाया है। जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के तैंतीसवें सत्र के दौरान भारत ने बलूचिस्तान में मानवाधिकार उल्लंघनों का जिक्र किया है। इसके साथ ही पाक अधिकृत कश्मीर में पाकिस्तान बड़े पैमाने पर मानवाधिकार मानवाधिकार उल्लंघन का आरोप लगाया है। भारत का कहना है कि कश्मीर में अशांति के लिए भी पाकिस्तान से प्रायोजित आतंकवाद जिम्मेदार है।
और इसके पीछे भारत ने पाकिस्तान के पिछले रिकॉर्ड का भी हवाला दिया है।
Kashmir is an integral part of India. And what remains actually is the vacation of that illegal territory occupied by Pakistan. Also, the use of phrase Indian administered Kashmir is artificial one.
वहीं गिलगित बाल्टिस्तान कांग्रेस के नेता सेंगे हसन सेरिंग ने भी पाकिस्तान सरकार पर लोगों के अधिकार छीनने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान असंवैधानिक तरीकों से लोगों की जमीनों पर कब्जा करने पर तुला है और बाल्टिस्तान की पहचान को मिटाने में लगा हुआ है। उन्होंने कहा कि लोगों के पानी से जुड़े अधिकार भी छीने जा रहे हैं। सेरिंग ने भी कहा कि वो संयुक्त राष्ट्र के सत्र में यह मुद्दा उठाएँगे और सभी सदस्य देशों को बताएँगे कि पाकिस्तान कश्मीर की आड़ में लोगों पर जुल्म कर रहा है। इसके अलावा बलूच रिपब्लिकन पार्टी ने भी पाकिस्तान पर कई आरोप लगाए हैं। साथ ही उन्होंने भारत से मदद की अपील भी की है।
कोशिश करेंगे कि यूएन को हम ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन दे सकें ताकि उनको एहसास हो कि गिलगित बल्तिस्तान में जो जुल्म हो रहा है, जो ह्यूमन राइट वायलेशंस हो रही हैं, वो एक कश्मीर के नाम पे वो एक इक्लिप्स हो जाता है, वो एक छुप जाता है और उस वजह से जो है वहाँ पर पाकिस्तान को मज़ीद मौका मिलता है जुल्म करने का। तो हम इस इश्यू को ज़्यादा से ज़्यादा उजागर करेंगे।
आतंकवाद पर भारत और अफगानिस्तान ने कल साझा रूप से पाकिस्तान को कड़ा संदेश दिया। दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने बिना भेदभाव के आतंकवादियों, मददगारों और पनाहगाहों को खत्म करने पर जोर दिया। भारत ने अफगानिस्तान को एक अरब डॉलर की मदद की घोषणा की।
दो दिन के भारत दौरे पर आए अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने बुधवार को दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस दौरान दोनों नेताओं ने आतंकवाद समेत कई मसलों पर बातचीत की और आतंकवाद को शांति, स्थिरता और विकास के लिए सबसे बड़ा खतरा बताया। दोनों देशों ने आतंकवाद को संरक्षण देने वालों पर लगाम लगाने की भी अपील की।
The two leaders discussed the regional situation uh, and expressed grave concern uh, at the continued use of terrorism and violence uh, in the region for achieving political objectives. Uh, they uh, agreed that this phenomenon presented the single biggest threat to peace, stability and progress uh, in the region uh, and beyond.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत मजबूत, लोकतांत्रिक और समृद्ध अफगानिस्तान देखना चाहता है और इसके लिए हर संभव मदद जारी रखेगा। भारत ने अफगानिस्तान को एक अरब डॉलर की मदद देने की घोषणा की। दोनों नेताओं ने आपसी व्यापार में पाकिस्तान की तरफ से रास्ता देने से इनकार और वैकल्पिक उपाय पर भी चर्चा की।
The Heart of Asia, as you know, uh, uh, focuses on connecting.
Activity, uh, and um, uh, the meeting itself uh, underlines the need to realize seamless two-way connectivity between South Asia uh, and Central Asia.
इस मौके पर दोनों देशों के बीच तीन सहमति पत्रों पर हस्ताक्षर किए गए। इनमें प्रत्यर्पण संधि, सिविल वाणिज्यिक मामलों और अंतरिक्ष क्षेत्र में सहयोग शामिल है। इसके अलावा भारत ने अफगानिस्तान को सस्ती दवाएं देने और सौर ऊर्जा क्षेत्र में मदद की पेशकश की और दोनों नेताओं ने सुरक्षा और रक्षा समेत हर क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी सहमति जताई है। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
भारत दौरे पर आए अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने कहा है कि जो लोग आतंकवाद को सही ठहराने के लिए इस्लाम का नाम ले रहे हैं, वो दुनिया को बरगला रहे हैं। अशरफ गनी ने भारत और अफगानिस्तान के बीच व्यापार में रोड़ा अटकाने की पाकिस्तान की कोशिशों की भी निंदा की।
बुधवार को आईडीएसए के कार्यक्रम में शिरकत करते हुए अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने साफ साफ कहा कि आतंकवाद की हर हाल में निंदा होनी चाहिए। उन्होंने पाकिस्तान को कड़ा संदेश देते हुए कहा कि आतंकवादियों के लिए किसी भी तरह का समर्थन, प्रायोजन और सुरक्षित पनाहगाह खत्म होने चाहिए।
Terrorism must be condemned and we must stand together to contain it. Extremism cannot be permitted a platform. This is denial of everything that we stand for and everything that the civilization is stood for.
अशरफ गनी ने भारत और अफगानिस्तान के बीच व्यापार में पाकिस्तान की तरफ से अड़चने पैदा करने का भी जिक्र किया। हालांकि उन्होंने उम्मीद जताई कि चाबहार परियोजना पूरी होने पर पाकिस्तान की अड़चनों का कोई महत्व नहीं रह जाएगा।
Why are we so uh, concerned that a country can block two great nations from trading? Let's organize it and let's put the logistics in place. Uh, in with Chabahar, the monopoly will end.
अफगान राष्ट्रपति ने पाकिस्तान को सलाह दी कि पड़ोसी देशों को नुकसान पहुंचाने के बजाय उनकी मदद करे।
Why so
उन्होंने क्षेत्रीय सुरक्षा के लिए भारत और अफगानिस्तान के बीच रक्षा सहयोग मजबूत करने पर भी जोर दिया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Kashmir के कई इलाकों से कल कर्फ्यू हटा लिया गया। हालांकि शांति बनाए रखने के लिए बारामूला, तंगमार्ग, पट्टन और हंदवाड़ा शहरों में कर्फ्यू लगा है। हेलीकॉप्टर और ड्रोन से नजर रखी जा रही है। कुछ इलाकों में कल भी प्रदर्शन हुए। जम्मू कश्मीर सरकार के प्रवक्ता और शिक्षा मंत्री नईम अख्तर ने बकरीद के दिन कर्फ्यू लगाने के फैसले का बचाव किया। उन्होंने कहा कि अलगाववादियों ने मार्च का ऐलान कर रखा था और ऐसी स्थिति में बड़ी वारदात हो सकती थी। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने कश्मीरी अलगाववादियों को सरकारी फंड दिए जाने के खिलाफ दायर याचिका खारिज कर दी है। कोर्ट ने कहा है कि इस तरह के मामलों में अदालत दखल नहीं दे सकती।
सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय को एम्ब्रॉयर विमान सौदे के मामले की जाँच करने के लिए कहा गया है। इस सिलसिले में रक्षा मंत्रालय ने चिट्ठी लिखकर विमान सौदे में रिश्वत लिए जाने के आरोपों की जाँच करने को कहा है। भारत ने 2008 में ब्राजील के विमान निर्माता कंपनी एम्ब्रॉयर के साथ ये सौदा किया था। एम्ब्रायर और डीआरडीओ के बीच तीन विमानों के लिए 208 मिलियन डॉलर का करार हुआ था। इन विमानों में शुरुआती चेतावनी और नियंत्रण प्रणाली तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। रिश्वत दिए जाने का आरोप लगने के बाद ये सौदा विवादों में है। सोमवार को रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने कहा था कि अगर इसमें, इस मामले में कोई आपराधिक पहलू सामने आता है तो उसकी सीबीआई जाँच करेगी। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी का झगड़ा खुलकर सामने आने के बाद इसे सुलझाने की कोशिशें तेज हो गई हैं। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से नाराज़ शिवपाल यादव ने कल दिल्ली में मुलायम सिंह यादव से मुलाकात की। उधर अखिलेश ने लखनऊ में कहा कि ये घर का नहीं, पार्टी का झगड़ा है।
उत्तर प्रदेश में अहम विभाग छीने जाने से नाराज़ शिवपाल यादव बुधवार को सैफई से दिल्ली पहुँचे। उन्होंने पार्टी अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव से मुलाकात की। इससे पहले सैफई में उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री को मंत्री और सलाहकार चुनने का अधिकार है और वो नेताजी की ओर से दी गई जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे।
समाजवादी पार्टी की सरकार है तो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो जैसे संगठन में अब उन्होंने जैसे काम हमें दिया है, ज़िम्मेदारी दी है, और उसी तरीके से मुख्यमंत्री का अधिकार होता है।
उधर उत्तर प्रदेश समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष पद से हटाए जाने पर मुख्यमंत्री अखिलेश यादव भी नाराज़गी छिपाने से नहीं चूके। उन्होंने पहले से तय दो कार्यक्रम रद्द कर दिए। हालाँकि बाद में वो एक कार्यक्रम में पहुँचे और परिवार में अनबन की खबरों से इनकार किया। उन्होंने कहा कि जो खटपट है, वो सरकार में है।
और मैंने भी कहना नहीं माना। अगर कोई मैंने निर्णय लिया है तो मैंने नेताजी के कहने से ही और नेताजी का मानना भी काम किया है। हाँ कभी कभी कुछ निर्णय अपने आप ले लिए जाते हैं। तो नेताजी के कहने से भी निर्णय लिए और कुछ मैंने अपने आप भी लिए।
बीजेपी ने इसे परिवार की नौटंकी बताया और मुलायम सिंह यादव को अखिलेश से इस्तीफा लेने की चुनौती दे डाली। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने भी समाजवादी पार्टी में तनातनी पर चुटकी ली।
अगर आपने साइकिल ठीक करनी थी तो उसको साढ़े चार साल पहले ठीक करनी थी। चुनाव से चार, पाँच, छह महीने पहले आप कहो कि भैया मेरी साइकिल टूटी हुई है, अब इसको मैं ठीक करूँगा, तो उसका क्या मतलब?
मुझे प्रतीक्षा है श्री अखिलेश यादव के इस्तीफे की, जिनके कारण से उत्तर प्रदेश बर्बादी के कगार पर पहुँचा है। मुझे प्रतीक्षा है पुत्र मोह त्याग करके श्री मुलायम सिंह यादव जी से, अखिलेश यादव जी से इस्तीफा लेने की।
सोमवार को मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने दो मंत्रियों, गायत्री प्रजापति और राजकिशोर सिंह को मंत्रिमंडल से हटा दिया था। यही नहीं, मंगलवार को ही मुख्य सचिव के पद से दीपक सिंघल को भी बर्खास्त कर दिया गया। इन तीनों को ही शिवपाल यादव का नजदीकी माना जाता है। इसके बाद मुलायम सिंह यादव ने अखिलेश यादव को हटाकर शिवपाल यादव को समाजवादी पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया था। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कल सिंगूर में किसानों को मुआवजे के 800 से ज्यादा चेक बांटे। साथ ही उन्होंने 9,117 लोगों को जमीन का मालिकाना हक सौंपा। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कृषि और उद्योग दोनों राज्य के लिए जरूरी हैं और वो उद्योगों के लिए जमीन देने के लिए तैयार हैं, लेकिन जबरन भूमि अधिग्रहण के खिलाफ हैं। इस महीने की शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट ने सिंगूर भूमि अधिग्रहण को रद्द कर दिया था और जमीन लौटाने को कहा था।
আটশো ছয় সেটাও দিয়ে দেবো। একসাথে দিয়ে দেওয়া হচ্ছে জমির দলিল আর চেক, যারা অনিচ্ছুক এবং যারা ইচ্ছুক তাদের জমির দলিল ফেরত দেওয়া হবে, তাদেরও আস্তে আস্তে ফেরত দিয়ে দেওয়া হবে। আমি যতক্ষণ পারবো দেবো, আমার পরে আবার আমার দশজন মিনিস্টার থাকবে, এটা কন্টিনিউ করবে।
और फिलहाल रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आगे देखेंगे। दिल्ली में चिकनगुनिया से एक और मौत की पुष्टि, अब तक 11 लोगों ने गंवाई जान।
बात सम्मान की हो, सांस्कृतिक पहचान की, या संवैधानिक अधिकार की, मुद्दा बाल मजदूरी हो, मानव तस्करी या परंपरागत ज्ञान का,
रोजगार के स्थानीय लोगों हमारे पास वो पुरानी तकनीक मौजूद है।
हम उस पर चर्चा करेंगे और जोर से कहेंगे हाँ, ये भी मुद्दा है,
इचा मुद्दा शु।
दे भी मुद्दा शु।
ये भी एक मुद्दा है। दिलाइच सवाल शु।
यह भी मुद्दा है।
ये भी मुद्दा है।
सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
कावेरी जल विवाद पर हिंसा के बाद कर्नाटक में हालात धीरे धीरे सुधर रहे हैं। बेंगलुरु के 16 थाना क्षेत्रों से कर्फ्यू हटा लिया गया है, लेकिन धारा 144 लागू है। संवेदनशील इलाकों में सुरक्षाकर्मी भी तैनात हैं। वहीं कानून व्यवस्था से जुड़ी याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी।
हिंसा, अशांति और तनाव के बाद बेंगलुरु समेत कर्नाटक के सभी हिस्सों में सामान्य हालत होने लगे हैं। सरकारी ऑफिस, दुकानों, शिक्षण संस्थानों और व्यापारिक प्रतिष्ठानों में कामकाज शुरू हो गया है। सड़कों पर वाहन चल रहे हैं। बेंगलुरु में 16 थाना क्षेत्रों से कर्फ्यू हटा लिया गया है।
Though we have lifted the curfew, but uh, um, the prohibitory orders under section 144 of CRPC continue. Our investigations are going on, and the rounding of the, uh, the, the accused persons involved is also going on. Uh, we have rounded up uh, more than 350 fellows and uh, we have sent them to you know, custody.
Karnataka के गृह मंत्री जी परमेश्वर ने बुधवार को हिंसा पीड़ित इलाकों का दौरा किया और सोमवार को हुई हिंसा का जायजा लिया। गुरुवार को कर्नाटक बंद और अगले दिन तमिलनाडु में भी विरोध प्रदर्शन होने वाले हैं।
The normalcy has come back and people are moving about. They are doing their routine, daily routine work. Taking both the situations, uh, we, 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 would, we don't want to relax. Uh, our forces are there. Uh, we'll take all necessary precautions.
इस बीच बीजेपी ने सुप्रीम कोर्ट में राज्य का पक्ष सही तरीके से नहीं रखने और विपक्ष को भरोसे में नहीं लेने का आरोप लगाया। बीएस येदियुरप्पा ने कहा कि सरकार कानून व्यवस्था बनाए रखने में नाकाम रही है।
BJP holds the state government as solely responsible both for the failure in protecting the interest of the state as well as in maintaining law and order.
वहीं सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार को मामले से जुड़ी एक याचिका पर सुनवाई होगी। याचिका में केंद्र, तमिलनाडु और कर्नाटक को कानून व्यवस्था बनाए रखने का निर्देश देने की मांग की गई है। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद कर्नाटक में बड़े पैमाने पर हिंसा, आगजनी और पथराव की घटनाएँ हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को पिछले आदेश में सुधार करते हुए कर्नाटक को तमिलनाडु के लिए 12,000 क्यूसेक पानी रोजाना छोड़ने को कहा था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Delhi में चिकनगुनिया से अब तक 11 लोग जान गंवा चुके हैं। एम्स ने बीते हफ़्ते हुई एक मौत के मामले में भी चिकनगुनिया की पुष्टि कर दी है। केंद्र सरकार ने उच्च स्तरीय बैठक करके हालात की समीक्षा की तो दिल्ली सरकार ने भी तीनों निगमों के साथ तैयारियों पर चर्चा की। दिल्ली सरकार ने हाईकोर्ट में हलफनामा देकर कहा है कि पिछले साल के मुकाबले इस बार डेंगू और चिकनगुनिया के कम मामले सामने आए हैं।
राजधानी दिल्ली में चिकनगुनिया से मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। 24 घंटे के भीतर पाँच और मरीजों ने दम तोड़ दिया है। दो दिन में दस लोगों की जानें जा चुकी हैं। अपोलो अस्पताल ने पाँच तो सर गंगाराम अस्पताल ने चार मौतों की पुष्टि की है। एक मौत बाड़ा हिंदूराव अस्पताल में हुई। केंद्र सरकार ने बुधवार को उच्च स्तरीय बैठक बुलाकर हालात की समीक्षा की। जेपी नड्डा ने दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन से भी बातचीत की और हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। केंद्र सरकार ने दिल्ली से मौतों पर विस्तृत रिपोर्ट भी मांगी है।
इसमें कोई दो राय नहीं है कि चिकनगुनिया के माध्यम से फेटल डेथ नहीं होती है और वह कॉज ऑफ डेथ नहीं बनता है। But we have asked for a detailed report from the Delhi state government and whatever help and support is needed we will be giving.
Delhi सरकार ने भी तीनों एमसीडी और एनडीएमसी अधिकारियों के साथ बैठक करके हालात की समीक्षा की। सरकार ने निगमों से फॉगिंग बढ़ाने और कंट्रोल रूम के नंबर सार्वजनिक करने को कहा है। दिल्ली सरकार ने सभी डॉक्टरों और मेडिकल स्टाफ की छुट्टियाँ भी रद्द कर दी हैं। साथ ही चिकनगुनिया से हुई मौतों की जाँच कराने का भी फैसला किया है।
पूरे देश के अंदर अगर नहीं हो रही है तो पूरे संसार में भी नहीं हो रही चिकनगुनिया से डेथ। तो दिल्ली में एक ऐसी क्या बात हो गई कि एक ही अस्पताल के अंदर सारी चिकनगुनिया की डेथ एक ही जगह क्यों हो रही है? हेल्थ डिपार्टमेंट पता करेगा ना कि किस वजह से हुई, क्या हुआ, भाई क्यों ऐसा ऐसा क्या हुआ कि भाई एक ही अस्पताल में जाने के बाद एकदम से इतनी सारी डेथ्स हो रही हैं।
उधर तीनों एमसीडी के नेताओं ने दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष सतीश उपाध्याय के साथ बैठक की। बैठक के बाद एमसीडी ने चिकनगुनिया का टेस्ट मुफ़्त कराने और फॉगिंग करने की बात कही। दरअसल आम आदमी पार्टी की सरकार इस हालात के लिए बीजेपी शासित एमसीडी को जिम्मेदार ठहरा रही है।
एमसीडी जिसे बीजेपी चला रही है वो फाइनेंशियली तो कोलैप्स रही ही है, बहुत सारी गलतियों की वजह से फंक्शनली भी कोलैप्स हो रही है और दिल्ली की जनता को अपने स्वास्थ्य को खोकर इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है।
हम राजनीति नहीं करना चाहते। दिल्ली सरकार से भी कह रहे हैं कि दिल्ली बीमार है और दिल्ली के लोग परेशानी में हैं। मिल करके इन सब परेशानियों को, दिल्ली के बुखार को हम सबको मिलकर ठीक करना चाहिए।
उधर कांग्रेस मरीजों की शिकायतों के लिए नेशनल हेल्थ फेडरेशन के साथ मिलकर कंट्रोल रूम बनाएगी। पार्टी ने हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है। कांग्रेस 16 सितंबर को दिल्ली सरकार के विरोध में भगोड़ा दिवस मनाएगी।
जो प्रमुख प्रतिनिधि हैं वो इंडिया से बाहर, दिल्ली से बाहर घूम रहे हैं, उनको दिल्ली के अंदर आकर के सुध लेने का कोई समय नहीं है। लिहाजा राजनीतिक तौर के ऊपर हम लोगों ने तय किया है कि 16 सितंबर को हम लोग दिल्ली के 70 की 70 विधानसभा क्षेत्रों में हम भगोड़ा दिवस मनाएँगे।
दिल्ली में 10 अगस्त तक चिकनगुनिया के एक हज़ार सत्तावन मामले सामने आए थे। 3 सितंबर तक ऐसे मामलों की संख्या महज 560 थी, यानी इस दौरान चिकनगुनिया के मामलों में 90 फ़ीसदी की बढ़ोतरी हुई है। सोनू कुमार के साथ प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
आरजेडी के पूर्व सांसद को शहाबुद्दीन की जमानत के खिलाफ आज सीवान के चंद्रशेखर चंद्रकेश्वर प्रसाद सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे। चंद्रकेश्वर प्रसाद के तीन बेटों की हत्या कर दी गई थी। इनका आरोप है कि इन हत्याओं के पीछे शहाबुद्दीन का हाथ है। पटना हाईकोर्ट ने 7 सितंबर को शहाबुद्दीन की जमानत मंजूर की थी, जिसके बाद 10 सितंबर को भागलपुर जेल से शहाबुद्दीन की रिहाई हुई थी। बिहार सरकार भी शहाबुद्दीन की जमानत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील करने की तैयारी कर रही है। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि वो जनधन योजना के तहत खुले जीरो बैलेंस खातों की संख्या कम दिखाने के लिए उनमें पैसा जमा करने के मामले में तथ्यों की जाँच करेगा। मंत्रालय ने कहा है कि इन खातों का लाभ लेने के लिए इनमें न्यूनतम राशि की कोई अनिवार्यता नहीं है। वित्त मंत्रालय के मुताबिक शून्य राशि वाले खातों में कमी लाने का कोई लक्ष्य नहीं है। सरकार के मुताबिक जनधन योजना के तहत खुले करीब 24 करोड़ बैंक खातों में अब तक लगभग बयालीस हजार करोड़ रुपए जमा हुए हैं। 13 सितंबर को एक मीडिया रिपोर्ट में कहा गया था कि कई बैंक अधिकारियों की जीरो बैलेंस खातों की संख्या कम दिखाने के लिए खुद इन खातों में एक रुपए या ज्यादा की राशि जमा कर दी गई। सितंबर 2014 से 19 अगस्त 2015 के बीच जीरो बैलेंस खाते छिहत्तर फीसदी से घटकर पैंतालीस दशमलव सात चार फीसदी रह गए थे, जबकि 27 जुलाई 2016 को इतनी इनकी संख्या घटकर महज चौबीस दशमलव तीन दो फीसदी रह गई।
अनिल अंबानी के स्वामित्व वाली कंपनी रिलायंस कम्युनिकेशंस और एयरसेल ने बुधवार को अपने वायरलेस बिजनेस के विलय की घोषणा की। इस विलय के बाद करीब 19 करोड़ सब्सक्राइबर के साथ नई संस्था देश की तीसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी होगी। विलय के बाद दोनों कंपनियाँ संयुक्त उद्यम को अपने चौदह चौदह हजार करोड़ रुपए कर्ज हस्तांतरित करेंगी। इनमें स्पेक्ट्रम के छह हजार करोड़ रुपए के भुगतान का दायित्व शामिल नहीं है। संयुक्त कंपनी में आरकॉम और मैक्सिस कम्युनिकेशंस के पास पचास पचास फीसदी हिस्सेदारी होगी। भारतीय दूरसंचार क्षेत्र में यह अब तक का सबसे बड़ा सौदा है। नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल और प्रचंड आज से चार दिनों की भारत यात्रा पर हैं। प्रधानमंत्री बनने के बाद ये उनकी पहली विदेश यात्रा है। पुष्प कमल दहल की दिल्ली में शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात होगी। इस दौरान दोनों देशों के बीच महाकाली और पंचेश्वर परियोजना और पूर्व पश्चिम रेल लिंक के निर्माण पर बात होगी। साथ ही बीरगंज में संयुक्त सीमा चौकी बनाने पर भी चर्चा होगी। नेपाल का जोर नए समझौते करने के बजाय लंबित परियोजनाओं को पूरा करने पर है। प्रचंड हिमाचल प्रदेश के नापथा झाखड़ी के अलावा हरिद्वार भी जाएँगे। भारत पहुँचने से पहले उन्होंने कहा कि इस यात्रा का मकसद दोनों देशों के बीच दूरियाँ खत्म करना है। उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी आज से तीन दिन के वेनेजुएला के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। उपराष्ट्रपति यहाँ मार्गरेटा द्वीप पर सत्रह अठारह सितंबर को आयोजित होने वाले निर्गुट शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। निर्गुट सम्मेलन संयुक्त राष्ट्र के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंच है। इसमें 120 देशों के भाग लेने की संभावना है। सम्मेलन में वैश्विक व्यापार, आतंकवाद, सुरक्षा और आपसी साझेदारी बढ़ाने जैसे मुद्दों पर चर्चा होगी। इस दौरान उपराष्ट्रपति कई देशों के नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। भारत निर्गुट आंदोलन का संस्थापक सदस्य है और उन्नीस में नई दिल्ली में इसका सम्मेलन का आयोजन भी कर चुका है। राज्यसभा और कंबोडियाई सीनेट के बीच सहयोग बढ़ाने के लिए कल एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इस मौके पर राज्यसभा के महासचिव शमशीर के शरीफ ने कहा कि समझौते से दोनों देशों के रिश्तों को और मजबूती मिलेगी।
कंबोडियाई सीनेट के प्रतिनिधिमंडल ने बुधवार को संसद भवन परिसर का दौरा किया। सीनेट के महासचिव ओम सरित के नेतृत्व में आए इस प्रतिनिधिमंडल ने भारतीय संसद की प्रक्रियाओं और ढांचे में गहरी रुचि दिखाई। दोनों देशों की संसद के उच्च सदनों के बीच शोध को बढ़ावा देने और मानव संसाधनों के आदान प्रदान से जुड़े समझौता पत्र पर भी हस्ताक्षर हुए। राज्यसभा के महासचिव शमशेर के शरीफ ने कहा कि संसद के बीच आपसी सहयोग से दोनों देशों के संबंधों को और मजबूती मिलेगी।
Exchanging not only uh, delegations on either side, but also to the study, research, and as my colleague, the Secretary General of Cambodia, just mentioned, the best practices on either side. So we have drawn up this memorandum and we hope to interact uh, regularly on this.
इस समझौते के तहत दोनों देशों की संसद के बीच संसदीय अनुभव साझा हो सकेंगे। कंबोडियाई सीनेट के महासचिव ने कहा कि भारत की संसदीय व्यवस्था से काफ़ी कुछ सीखा जा सकता है।
Parliamentary practice that uh, the Indian Parliament uh, have accumulated during uh, many years of activity. And um, as you know, uh, we, we have a young parliament, then we want to to share <laughs> the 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 good parliamentary practice from India.
Thank you.
एक साल पहले उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी के कंबोडिया दौरे में ही दोनों देशों की संसद के बीच सहयोग बढ़ाने पर सहमति बनी थी। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
भारत और अमेरिका के बीच उत्तराखंड में सैन्य अभ्यास शुरू हो गया है। दोनों सेनाएँ अल्मोड़ा ज़िले में रानीखेत के जंगलों में अभ्यास कर रही हैं। दो हफ़्ते तक चलने वाले इस युद्ध अभ्यास में दोनों देशों के 450 सैनिक शामिल हैं। अभ्यास के दौरान सुरक्षा बलों का ज़ोर पहाड़ी इलाकों में आतंकवादियों से निपटने पर होगा। साथ ही युद्ध के मैदान में अपनाई जाने वाली रणनीतियों और एक दूसरे के हथियारों को समझने पर भी ध्यान दिया जाएगा। भारत अमेरिका के बीच ये संयुक्त तौर पर बारहवां सैन्य अभ्यास है जो 27 सितंबर तक चलेगा। इसराइल के साथ अपने ऐतिहासिक रिश्तों को नया आयाम देते हुए अमेरिका ने अब तक का सबसे बड़ा सैन्य समझौता किया है। अमेरिका अगले 10 साल के दौरान इसराइल को 38 बिलियन डॉलर की सैन्य मदद देगा। बुधवार को वॉशिंगटन में दोनों देशों के बीच इससे जुड़े एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए।
नए सैन्य समझौते पर दस्तखत होने के साथ ही इजरायल अमेरिका का सबसे बड़ा सैन्य साझेदार बन गया। इस ऐतिहासिक करार के तहत अमेरिका हर साल इजरायल को 380 करोड़ डॉलर की सैन्य मदद देगा। ये अमेरिका की तरफ़ से किसी भी देश को दी जाने वाली सबसे बड़ी सैन्य मदद है।
This is the single largest pledge of military assistance to any country in U.S. history. At a time when we're tightening our belts across the board, with the harmful sequestration spending cuts set to return in just a couple years.
करार के तहत अमेरिका इजरायल के लड़ाकू विमानों को उन्नत बनाने में मदद करेगा। इजरायल को अत्याधुनिक मिसाइलों से लैस किया जाएगा और दोनों देशों के बीच सैन्य सहयोग बढ़ाया जाएगा। इजरायल का मानना है कि इस समझौते से आतंकवाद के खिलाफ उसकी स्थिति मज़बूत होगी।
A strong Israel is an island of stability in a stormy Middle East and an important partner in the fight against the forces of terror and extremism in our region and beyond.
इससे पहले दोनों देशों ने 2007 में 30 बिलियन डॉलर का करार किया था। उस समझौते की मियाद 2018 में खत्म हो रही है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और अब आखिर में हेडलाइंस पर एक नज़र। भारत ने पहली बार संयुक्त राष्ट्र में उठाया बलूचिस्तान का मुद्दा, पाकिस्तान पर लगाया मानवाधिकार उल्लंघन का आरोप, कश्मीर में अशांति के लिए ठहराया जिम्मेदार।
एम्ब्रेयर विमान सौदे में रिश्वत की होगी पड़ताल। रक्षा मंत्रालय ने सीबीआई और ईडी से की जांच की सिफारिश। 2008 में तीन विमानों के लिए ब्राजील की कंपनी से हुआ था करार। जनधन खाते में बैंक अधिकारियों की ओर से रुपए डाले जाने की जांच करेगा वित्त मंत्रालय। बैंकों से मांगी जानकारी, कहा जीरो बैलेंस खातों की संख्या कम करने का निर्देश नहीं। पहली विदेश यात्रा पर आज भारत आएँगे नेपाल के प्रधानमंत्री। रेल और पावर परियोजनाओं पर बन सकती है सहमति। भारत उठा सकता है तराई इलाकों के लोगों को समान अधिकार का मुद्दा। अमेरिका इसराइल के बीच ऐतिहासिक सैन्य करार। इसराइल को 10 साल में 38 बिलियन डॉलर की मदद। किसी भी देश के साथ अमेरिका का सबसे बड़ा समझौता। और इसी के साथ फिलहाल मेरे साथ सुबह नौ बजे की खबरों में इतना ही। आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।